वेलकम बाबू, स्वागत है आपका sarkari syllabus यूट्यूब चैनल पर। और अभी हम बात करने वाले हैं कि अगर आप SSC CHSL में सेलेक्ट हो गए हो तो उसके बाद की आपकी ज़िंदगी कैसी होगी, आपका करियर कैसा होगा, आप क्या-क्या कर सकते हो, आप अपने इसी फील्ड में कैसे प्रमोशन पा सकते हो, या अगर आप करियर स्विच करते हो तो क्या आपके पास में प्रावधान रहेंगे, ठीक है। तो बाकी ज़िंदगी आपकी कैसी, क्वार्टर कैसे मिलेंगे, सैलरी कैसे मिलेगी, प्रमोशन कैसे होंगे, इन सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। और साथ ही साथ अगर आपको लालच नहीं है तो लालच होना बहुत ज़रूरी। जब आप देखेंगे कि अगर आपकी जॉब लग जाती तो आपकी जीवन एकदम से बदलने वाला है, तो आप उसके लिए जी तोड़ मेहनत भी चालू कर सकते हो। तो ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा लालच पैदा करने वाला है और मैं मानता हूँ कि लालच सबके अंदर होता है, कोई माने या ना माने। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आपको क्या क्या मिलता है SSC CHSL में सेलेक्ट होने के बाद। आप SSC CHSL join करते हो लोअर डिवीजन क्लर्क या जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट के तौर पर, तो आपकी सैलरी कितनी होगी हम यहाँ से देखने वाले। देखिए, अगर आप लोअर डिवीजन क्लर्क ज्वाइन कर रहे हो तो आपका पे लेवल टू का वेतन है जो कि उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये आपका मूल वेतन रहेगा। और अगर आप सत्तावन साल तक नौकरी करते हो तो लास्ट में आपका तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक आपका मूल वेतन चला जाएगा, ठीक है। सैलरी आपके मूल वेतन पर डिपेंड करती है। जैसा कि आपका मूल वेतन है उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये बेसिक पे, जिसे आप बोलते हो बेसिक पे अगर आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये है तो इसमें अगर आप डीए अपना जोड़ेंगे, ठीक है, जो कि समय समय पर बढ़ता रहता है, और एचआरए जोड़ेंगे तो पाँच हज़ार चार सौ, और टीपीटी अलाउंस जोड़ेंगे तो उन्नीस सौ सत्रह रुपये। तो इस तरह जो टोटल सैलरी आपकी बढ़ी जाके वो पैंतीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर रुपये बनी जाके। अब देखिए एच आर ए वेरी करता रहता है सिटी टू सिटी, ठीक है। अगर आप किसी आप मेट्रो सिटी में तो आपको एच आर ए अच्छा मिलता है, अगर आप किसी गाँव देहात में आपकी पोस्टिंग टाइप की हो गई है तो आपको एच आर ए थोड़ा कम मिलता है। एक्स वाई जेड कैटेगरी करके बांट रखी है। तो अगर आपको अच्छी सिटी में तो आपको पैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये से मतलब साढ़े पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास आपकी टोटल ग्रॉस सैलरी बनती है, ठीक है। तो ये बात हो गई लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए। अगर यही आप डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जाते हो तो आपका मूल वेतन पच्चीस हज़ार पाँच सौ हो जाता है, तो वहाँ आपकी सैलरी करीब सात हज़ार रुपये और जोड़ लो तो करीब बयालीस हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से आपकी सैलरी बन जाएगी, ठीक है। तो ये हो गई सैलरी की बात। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप जो है ना लोअर डिवीजन क्लर्क के तौर पर ज्वाइन करते हो, ldc के तौर पर ज्वाइन करते हो, तो आपका करियर प्रोग्रेशन किस तरह से रहेगा। देखिए, अगर आप ldc ज्वाइन करते हो तो इसके बाद जो आपका पड़ाव रहने वाला है वो असिस्टेंट या अपर डिवीजन क्लर्क जिसे आप बोलते हो, ये आपका पड़ाव सेकंड नंबर का जो पड़ाव है आपका असिस्टेंट अपर डिवीजन क्लर्क, आप यहाँ पहुँचोगे, ठीक है। इसमें पहुँचते पहुँचते आपको जो ना पाँच से दस साल लग जाते हैं। आप जो ना इंटरनल प्रमोशन एग्जाम देकर यहाँ तक पहुँचते हैं, ठीक है, अपर डिवीजन क्लर्क तक। फिर इसके बाद आपका जो पड़ाव रहता है वो रहता है डिवीजन क्लर्क तक, ठीक है। ये आपको पंद्रह से बीस साल लग जाते हैं। और जो लास्ट आपका रहता है सेक्शन ऑफिसर, ये आप अपने रिटायरमेंट के टाइम पर जब तक अगर आप पूरी नौकरी करते हैं, सत्तावन साल तक अगर आप नौकरी करते हैं, तो लास्ट में आप जो ना सेक्शन ऑफिसर बन के यहाँ से रिटायर हो जाएंगे, ठीक है। सेक्शन ऑफिसर की अगर मैं बात करूँ तो इनका जो मूल वेतन रहता है वो करीब बासठ हज़ार रुपये के आसपास में रहता है। और ग्रॉस सैलरी की बात करूँ तो एक लाख रुपये आपकी ग्रॉस सैलरी आपकी रहती है, जो सेक्शन ऑफिसर आज के डेट में रिटायर हो रहे होंगे करीब, ठीक है। तो अभी अगर शुरुआत कर रहे हैं तो आपकी सैलरी करीब पैंतीस हज़ार रुपये लोअर डिवीजन क्लर्क की रहती है। और रिटायरमेंट तब तक जब तक आप सैंतीस साल नौकरी करते हो, और सैंतीस नहीं सत्तावन साल तक आप जो है आपकी उम्र जो है सत्तावन साल तक, मान लीजिए आप बीस साल में भर्ती हुए, ठीक है, तो आपको एक अच्छा समय मिल जाता है नौकरी करने को और रिटायरमेंट आपका सेक्शन ऑफिसर के लास्ट में पद में होता है। और इसके अलावा अगर आप जो है ना कहीं स्विच करना चाहते हो, आप दूसरी नौकरी ज्वाइन करना चाहते हो, तो यही आपको एक फ़ायदा मिलता है कि अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब में हो, सी एस एल जो है ये केंद्र सरकार की नौकरी होती है, केंद्र सरकार के विभिन्न डिपार्टमेंट में आपको जो है ना लोअर डिवीजन क्लर्क बना दिया जाता है। जैसे सरकार है केंद्र सरकार, तो इसके कई सारे यंत्र रहते हैं, जैसे कि आप मान लीजिए कि स्वास्थ्य विभाग हो गया, ठीक है, आपका रोडवेज विभाग हो गया, रेल विभाग हो गया, ठीक है, तो सब में जो है ना लोअर डिवीजन क्लर्क की तो भर्ती रहती ही रहती है, ठीक है। तो अगर आप इनमें जाते हो और आप दूसरी नौकरी में स्विच करना चाहते हो तो उसके लिए क्या रहता है कि आपको हर एक सेंट्रल गवर्नमेंट में पाँच साल की छूट रहती है, फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन रहता है। जैसे S S C C G S L में आप फॉर्म भर रहे हो, उसमें मान लीजिए आप पच्चीस साल तक लास्ट डेट है आपकी, तो आपके लिए क्या होगी, जो बंदे पहले से ही काम कर रहे हो तो उनके लिए पाँच साल और छूट मिल जाएगी। मान लीजिए आप यूपीएससी का फॉर्म एग्जाम दे रहे हो, ठीक है, तो यूपीएससी का अगर आप एग्जाम दे रहे हो तो सबके लिए उम्र सीमा बत्तीस साल है, आपके लिए पाँच साल और जोड़ दो, सैंतीस साल तक आप अपना फॉर्म भर पाओगे, ठीक है। तो ये कुछ ज़रूरी चीज़ें रहती हैं, आपको ये बेनिफिट मिलने वाला है अगर आप जो है ना S S C C C S L के तौर पर केंद्र सरकार में अगर आप ldc के तौर पर ज्वाइन करते हो, ठीक है। एक और आपको जो सबसे बढ़िया फ़ायदा मिलता है, आप यहाँ से देख सकते हैं कि चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, जो आपके बच्चे हैं, मान लीजिए अभी आप भर्ती हुए तो आपकी शादी नहीं हो रखी हुई, मोस्ट प्रोबेबली बीस बीस इक्कीस बाईस के आसपास आप भर्ती हो जाते हो। अगर आपकी शादी होगी तो बच्चे वगैरह रहेंगे, तो उसके लिए क्या है कि आपकी स्पेशल एक अलाउंस मिलता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट के बच्चे रहते हैं। तो उसमें क्या रहता है कि आपके जो बच्चे होंगे, दो बच्चों को आपको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिलता है, जो कि प्रति महीने का अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास रहता है। मतलब महीने का तीन हज़ार रुपये आपको बच्चों को पढ़ाने का अलग से मिलेगा। तो आप समझ सकते हो कि दस महीने का आपका हो गया करीब तीन हज़ार अप्रॉक्स जोड़ो तो दस महीने का तीस हज़ार, दो महीने का और जोड़ो पाँच हज़ार, तो करीब पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास आपको जो है ना साल का पैसा अलग से मिलेगा बच्चों को पढ़ाने का। यहीं आप कहीं प्राइवेट या किसी और जॉब में होते तो बच्चे का पढ़ाने की जिम्मेदारी आपकी ही रहती है, आपको अलग से कोई पैसा अलाउंस वगैरह नहीं मिलता है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि आपको अट्ठाईस सौ दशम अट्ठाईस सौ बारह रुपये आपको प्रति महीने का मिलेगा। और अगर आपका बच्चा जो है ना हॉस्टल वगैरह में जाता है तो हॉस्टल के लिए आपका आठ हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये अलग से मिलेगा। अगर इनकेस हॉस्टल जैसे बोर्डिंग स्कूल टाइप के रहते हैं तो आपको हॉस्टल का खर्चा अलग से दिया जाता है इतना। और एजुकेशन अलाउंस अट्ठाईस सौ रुपये ये करंट का है और समय समय पर इनमें बदलाव होता रहता है। और जैसे डी ए वगैरह बढ़ता रहता है, सैलरी आपकी बढ़ती रहती तो ये भी आपका बढ़ता रहता है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फ़ायदा जो मुझे लगा केंद्रीय सरकार के अगर आप कर्मचारी बन जाते हो S S C C H S L के थ्रू आप लोअर डिवीजन क्लर्क या डाटा एंट्री ऑपरेटर के तौर पर ज्वाइन करते हो तो एक बढ़िया फ़ायदा आपको ये मिलने वाला है। अब यहाँ से एक और फ़ायदा आप देखने वाले हैं कि अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट में सी एच एस एल के तौर पर जा रहे हैं, क्लर्क बनने, तो एक फ़ायदा हो रहा है। वो फ़ायदा ये है कि आपको जो है ना, जैसे आप कहीं घूमने जाते हो, ठीक है, तो आपको जो होटल्स होते हैं, सरकारी होटल्स होते हैं, जो कि आपके ही जो सेंट्रल गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है सी पी डब्ल्यू डी, तो उसके अंतर्गत हॉलीडे होम्स करके होते हैं, तो उनमें आपको जो है ना बहुत कम पैसों में आपको होटल्स वगैरह मिल जाते हैं। देखिए आज की दुनिया ऐसी है कि हर युवा घूमना प्रेफर करता है, कहीं ना कहीं जाना, कुछ एक्सप्लोर करना, देखना प्रेफर करता है। तो उसके लिए क्या है कि जहाँ कहीं भी सिटी में जा रहे हो तो आपको अमूमन ढाई हज़ार रुपये का आपको मिलता है, तो वहाँ आपको जो है ना तीन सौ चार सौ रुपये में मिल जाते हैं। तो ये मुझे लगता है कि आज के युवा के लिए, क्योंकि वो टाइम चला गया जब लोग जाते ही नहीं थे वैष्णो देवी, ज़िंदगी में एक बार हुआ है तो हुआ है, नहीं तो हो गया। लेकिन आज का युवा हर जगह एक्सप्लोर करना चाहता है, तो आपके लिए एक ये फैसिलिटी जो है ना सेंट्रल गवर्नमेंट आपको देती है, तो ये इसका लाभ आप ज़रूर उठाइए और ये आपके लिए मैं मानता हूँ कि एक अच्छी फैसिलिटी आपके लिए है। तो हमने यहाँ पर कई सारे फ़ायदे जो SSC CHSL के होने वाले थे, बेनिफिट हमने डिस्कस किए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।